हलो फ्रेंज वेलकम बेक टो माई चैनल मैं होदी पढ़नीता तो आज मैं एक सिंपल सा मेकप लुक क्रेट करने वाली हूँ बहुत ही सिंपल सा है क्योंकि बहुत ज्यादा गर्मी है आप कहीं पर जाओ मैं तो बहुत मिनिमाल रखने की कोशिश करते हूँ पता नहीं आप ल है एक साल जाओ बाता है इतना करके चल्ओ स्कीन केर है मेकप से पहले मेले जो स्कीन केयर है वह मैं अल्य डी कर लिया कि इतना सारा मैं अगर दिखाने जाओ तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए वो डन अभी स्टार्ट करते इस डर्डिंग में जादा टाइम नहीं लोंगी जो प्राइमर है वो नायका की और इसको प्राइस जो इहां पर लिखा हुआ है 549 सब कर लिंक में निचे डिस्कुशन बॉक्स में दे दूंगी तो इसको मैं फर्स्ट लगाऊंगी जितना हो सकता है मैं जल्दिली करके मेकप को दूंगी तो यह रहा मेरा फस्ट इसके बाद मैं दो मी टाइम लोंगी उसके बाद निक्स टेफ है वो है तो गर्मी में मैं फाउंडिशन यूज़ करने के लिए इतना ज़्यादा प्रेफर नहीं करतू मैं खुद नहीं यूज़ करतू गर्मी में अगर दिन के टाइम में जाओ बाहर जो मैं प्रोड़क्ट नुज़ करें कि वह कंसिलर इसका जो ब्रैंड है यह मेवलीन और इसका शेड है 130 मीडियम तो पिछे से आपको नौइज आएगा मेरे बेटी का तो वह आसपास खेल लिए तो उसका नौइज आ रहा है अगर आपको प्रॉब्लेम हो रह यह जो स्पॉण्स है ना तो इसको मैं यूज करूंगी अन्र आई पे आखो के ऊपर और जहाँ जहाँ पे मेरा थोरा बहुत स्पॉर्ट है उसको ढखने की कशुष करूंगी तो इसको मैं यह जो ब्यूटी बिलेंडर है इसकी हिल्स से मैं ब्लेंड कर लूंगी तो नेक्स जो प्रोड़क्ट वो बैनान पाउडर मैं इसको यूज कर रही हूँ इसको अच्छे से लेकर अच्छे से लगाँगी तो इसको मैं ऐसे छोड़ दूंगी उच्छ टाइम के लिए ना करंगे नायका कि ब्राउन चिक वाव यह जो पेंसिल है आईब्राव पें थोड़सा हलका साही करेंगे इतना ज्यादा कुछ नहीं कि मेरा जो मेकाफ वो भी लाइट रहेगा तो पीछे के तरफ मेरे दो आईब्रोस दो टैप का है आई नो सब कही होता है ऐसा तो यह डन अभी जो मैं करूंगी मेरा जो पाउडर है इसको मैं इसे इकसिस जो पाउडर है उसको क्लीन कर लोंगी यह हो गया अल्मोस्स दन थोड़सा मैं कॉम्पेक्ट पाउडर जो है जो मेवलीन का फीट मी का है शेट मैं नीचे डिस्पिशन बॉक्स में एट कुछ दूँगी इसको मैं नेक में लगाउंगी थोड़सा अभी मैं य तो आज मैं ट्राइ करते हूँ इसके यह बेस के ऊपर कैसे लगे गा इसलिए मैं इसको लगाउंगी थोड़सा अभी मैं इसको ब्लेंड करेंगी बाच ब्लाश के लवा तो मेरा मेकप जैसे अधुरा अधुरा सा लगता है तो ब्लाश के लिए ले रियू टिप्सी व्यूटि का यह ब्लाश इसका रिव्यू अगर देखना है तो मेरा आइधिंक शॉट्स में हैं तो आप चाहो तो चेकाउट कर सकते हो देखाना यह जो ब्लाश है क्यों मुझे इतना अच्छा लगता है यह अच्छे से ब्लेंड हो जाता है और एक जग ग्लोव आता है लगते ही कि मैं हाइलेटर लगा लिया आप लोग शायद बोल से तो सिंपल सा मेक अप कर रहो ब्लश क्यों लगा रहो मैंना अगर मेक अप कुछ भी नहीं कर लगा रही हो ना फिर भी लगाती हो ब्लश मुझे इतना पसंद है नेक्स जो स्टेप है वो है लाइनर हर्टे मेरा जो लाइनर एक में सही होगा एक में प्रॉबलम होगा आप बोलना कि मेरा आज का जो लाइन है वो सही खीच पाई की नहीं पता नहीं मुझे तो जितना भी कोशिश करतूं मुझे तो हर्टे थोड़ा सा प्रॉबलमेटिक लगती है मैं यूज करेंगी वाटर थोड़शा फिक्सर यूज़ कर लिए इसको खाली तुझ निक्स्ट लिप्स्टिक लास्ट स्टेप तो उसको मैं कॉन से लगा हूँ कॉन से लगा कॉन से लगा बदेख लेती हूं तो मेकिसममम टाइमना मैं डिसाइद नहीं कर पाती हूं मैं लास्ट मेरे मैं दो नीस लिपस्टिक को अलग से एक्सात करकी मैं लगाती हूं तो आज के लिए मैं,"P currency love के लगे क्ये लिप्स्टिक शेड कीव थे लास्ट एकनो मैं लिप्स्टिक है स्विज ब्यूटी का 22 रियल नियूड उसको मैं लगाऊंगी तो दन यह रहा मेरा कम्प्लीट लूप बाल को खोड़ लेती हूँ तो यह रहाज के मेरे सिंपल से मेकप लूप वीडियो आपको अगर अच्छे लगए डू लाइक शेयर और सब्सक्राइब बेल बटर में प्रेस करके रखना क्योंकि अगर मैं वीडियो डालू और आपके पास में नोट्विशन नहीं गये तो कैसे चलेगा मिलते हैं नेक्स